आज के इस वीडियो में जानेंगे yono SBI में beneficiary को कैसे Add करते हैं fund transfer के लिए। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले yono SBI को ओपन करेंगे और इसे लॉगिन कर लेंगे। योनो पे में जाएंगे, इस पर क्लिक करेंगे। बैंक अकाउंट इस पर क्लिक करेंगे। सर्च beneficiary के जस्ट नीचे यहाँ पे beneficiary की लिस्ट ओपन हो जाएगी। अगर आपने ऑलरेडी beneficiary को Add कर रखे हैं तो, अगर आपने कोई भी beneficiary को Add नहीं किया हुआ है तो नीचे जाएंगे, पे या न्यू beneficiary इस पर क्लिक करेंगे। पे या न्यू beneficiary, यहाँ से पेमेंट भी हो जाएगा। यहाँ से आप इंस्टेंटली पच्चीस हज़ार तक ट्रांसफ़र भी कर पाएंगे और आपका beneficiary भी ऐड हो जाएगा। जैसे ही पेमेंट सक्सेसफुल होगा beneficiary ऑटोमेटिकली ऐड हो जाएगा। पे या न्यू beneficiary पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे internet banking profile password enter करेंगे। प्रोफाइल पासवर्ड और लॉगिन पासवर्ड दोनों अलग अलग होता है। यहाँ पे प्रोफाइल पासवर्ड को इंटर करेंगे। और इसे सबमिट कर लेंगे। सेलेक्ट बेनिफिशरीज बैंक यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे कि beneficiary का बैंक कौन सा है, एसबीआई है, अदर बैंक है या फिर mobile number plus MMID के थ्रू आप beneficiary को Add करना चाहते हैं तो थर्ड ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। अगर beneficiary का अकाउंट एसबीआई का है तो एसबीआई को सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे उसका नेम इंटर करेंगे और यहाँ पे उसका अकाउंट नंबर इंटर करेंगे। अकाउंट नंबर को एक बार री इंटर करेंगे और यहाँ पे एक मैक्सिमम लिमिट दे देंगे। अपने हिसाब से आप जितना लिमिट देना चाहते हैं यहाँ पे एक मैक्सिमम लिमिट दे देंगे। आप उससे ज़्यादा अमाउंट का ट्रांसफ़र नहीं कर पाएंगे। और यहाँ पे निक नेम दे देंगे और इसे नेक्स्ट कर लेंगे। अगर beneficiary का अकाउंट अदर बैंक का है तो अदर बैंक को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे beneficiary का नेम इंटर करेंगे, यहाँ पे अकाउंट नंबर और यहाँ पे एक बार अकाउंट नंबर को री इंटर करेंगे और यहाँ पे आईएफएससी कोड दे देंगे और यहाँ पे भी एक लिमिट सेट कर लेंगे। आप अपने हिसाब से लिमिट को सेट कर लेंगे। आपको पचास हज़ार लिमिट सेट करना है, एक लाख करना है, दो लाख करना है, पाँच लाख करना है या फिर दस लाख करना है तो यहाँ पे आप उसकी लिमिट को दे देंगे और यहाँ पे निक नेम उसका दे देंगे। अगर आपको beneficiary के मोबाइल नंबर और उसके एमएमआईडी के कॉम्बिनेशन से आपको Add करना है तो थर्ड ऑप्शन को चूज करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे beneficiary का नेम इंटर करेंगे और यहाँ पे उसकी एमएमआईडी इंटर करेंगे। एमएमआईडी सेवन डिजिट का एक रैंडम यूनिक कोड होता है जिसे आप खुद मोबाइल बैंकिंग से जनरेट कर सकते हैं या फिर आप बैंक से भी ले सकते हैं। और यहाँ पे उसकी मोबाइल नंबर इंटर करेंगे। मोबाइल नंबर और एमएमआईडी दोनों सेम बैंक का होना चाहिए। और यहाँ पे भी मैक्सिमम लिमिट को सेट कर लेंगे और यहाँ पे निक नेम इंटर करेंगे, नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और पेमेंट को कंफर्म करेंगे और ऑटोमेटिकली beneficiary ऐड हो जाएगा। चलिए हम इसको बैक कर लेते हैं। अदर बैंक अकाउंट को हम ऐड करते हैं तो चलिए हम इसको फिल कर लेते हैं। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। पेमेंट के लिए यहाँ पे अमाउंट इंटर कर लेंगे।
और सेलेक्ट पर्पज़, यहाँ से आप कोई भी पर्पज़ सेलेक्ट कर लेंगे और पे पे क्लिक करेंगे, बॉक्स को टिक करेंगे और इसे कंफर्म कर लेंगे। आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक वन टाइम पासवर्ड आ जाएगा और उसको यहाँ पे इंटर करेंगे और इसे नेक्स्ट कर लेंगे। और यहाँ पे आ जाएगा ट्रांजैक्शन is successful और इसे ओके कर लेंगे। अब आपका पेमेंट भी हो गया और beneficiary भी सक्सेसफुली ऐड हो गया। यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। दोस्तों, इस तरह से आप अपने yono SBI में beneficiary को ऐड कर पाएंगे। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, कमेंट करिए एंड साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching.